दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके के ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहें। आगे बढ़ने से पहले एक और सूचना कि अगर आप लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन की परीक्षा पीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग चक्षु प्रकाशन की ये पुस्तक ले सकते हैं। ये प्रैक्टिस सेट है जिसमें 1950 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न है और उनकी उचित व्याख्या भी इसमें दी हुई है। 20 से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट भी हैं। इस पुस्तक की कुछ खासियत भी है क्योंकि ये जो पुस्तक है बिल्कुल यूपी ट्रिपल एस सी के पैटर्न पर तैयार की गई है और इसमें जो प्रश्नों की जो व्याख्या है वो विस्तृत है और काफ़ी अच्छी है। आप लोग इसे किसी भी कॉपी किताब की दुकान में ले सकते हैं और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी। चक्षु प्रकाशन की अगर बात करें तो केवल प्रैक्टिस सेट ही नहीं, अगर आप लोग संपूर्ण गाइड लेना चाहते हैं तो संपूर्ण गाइड भी उपलब्ध है जिसमें बाईस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न है और उनकी व्याख्या है। पूरा का पूरा इसमें स्टडी मटेरियल भी दिया हुआ है। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। आज की सबसे पहली सूचना है टीजीटी और पीजीटी। TGT PGT की आज परीक्षा होने जा रही है, आज से शुरू हो रही है, उसको लेकर के काफ़ी सूचनाएं हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी की दो दिवसीय परीक्षा शनिवार से शुरू हो रही है। दूसरे दिन परीक्षा रविवार को होगी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए प्रदेश के 75 जिला मुख्यालयों पर परीक्षा केंद्र बनाए। परीक्षा दो पालियों में होगी। चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर ने बताया कि अभ्यर्थी के स्थान पर किसी दूसरे के परीक्षा देने की आशंका खत्म करने के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। परीक्षा केंद्र पर परीक्षार्थियों को आधार कार्ड अनिवार्य रूप से लेकर के आना होगा। केंद्र पर प्रवेश पत्र, अटेंडेंस सीट और आधार कार्ड का मिलान कराया जाएगा। तीनों में कुछ भी मिसमैच होने पर अभ्यर्थी को परीक्षा देने से रोक दिया जाएगा। पहली पाली की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर के साढ़े ग्यारह बजे तक और वहीं दूसरी पाली की जो परीक्षा है वहाँ दोपहर ढाई बजे से लेकर के साढ़े चार बजे तक होगी। तो यहाँ पर आप लोगों को देख सकते हैं कि यहाँ पर आधार कार्ड विद्यार्थी को लेकर के जाना है। और इसको लेकर कुछ और भी सूचनाएं दी हुई हैं, जैसे कि 460 केंद्रों पर परीक्षा, टीजीटी परीक्षा आज से है और संकट टल गया। चूंकि इसको लेकर के कुछ कोर्ट केस भी थे जिसको लेकर के काफ़ी संसद की स्थिति उत्पन्न हो गई। एक तो सुप्रीम कोर्ट का मामला जो मैंने कल बताया था, एक और मामला था जिसको लेकर के कुछ लोग पहुंच गए थे इस भर्ती को रुकवाने के लिए कोरोना संक्रमण को लेकर के। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी शिक्षकों की भर्ती के लिए परीक्षा सात और आठ अगस्त को होगी। परीक्षा से ठीक पहले बड़ा संकट टल गया। मानव विकास सेवा संस्थान लखनऊ ने कोरोना संक्रमण का हवाला देते हुए लिखित परीक्षा निरस्त करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। सर्वोच्च न्यायालय ने गुरुवार को उनकी याचिका खारिज कर दी और साथ ही अदालत को अदालत ने कोविड गाइडलाइन का कड़ाई से पालन करने का आदेश दिया है। कोरोना गाइडलाइन का पालन करने के मकसद से ही पहली बार ये परीक्षा मंडल मुख्यालय वाले अठारह जिलों की बजाय सूबे के सभी पचहत्तर जिलों में करवाई जा रही है। वहीं पर आज के समाचार पत्रों में पीएनपी की तरफ से जारी हुई एक नोटिस के बारे में भी, भी जानकारी दी गई है। सीटी नर्सरी, एनटीटी व डीपीएड में आवेदन दस तारीख से शुरू हो गए, शुरू हो जाएंगे। CT nursery, NTT, DPSE, diploma इन प्री स्कूल और डीपीएड प्रशिक्षण में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन वेबसाइट यहाँ पर लिखा हुआ है, जिसे आप लोग देख सकते हैं। इस वेबसाइट पर जाकर के आप लोग 10 अगस्त दोपहर से से आवेदन कर सकते हैं। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय ने इन पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए समय सारणी शुक्रवार को जारी कर दी है। अभ्यर्थी 8 सितंबर की शाम 8 बजे तक ऑनलाइन पंजीकरण करा सकते हैं। शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 9 सितंबर है। भरे हुए ऑनलाइन आवेदन प्रिंट करने की आखिरी तारीख 13 सितंबर है। सीटी नर्सरी एनटीटी में केवल महिला अभ्यर्थियों से ही आवेदन लिए जाएंगे। वहीं पर आज के समाचार पत्रों में सेवा योजना dot U P dot N I C dot in से मनरेगा में बारह सौ अठहत्तर पदों पर भर्ती के बारे में भी जानकारी दी गई है। इस भर्ती की जो प्रक्रिया है वो दोपहर 9 अगस्त को दोपहर 12 बजे से शुरू हो जाएगी। पदों के बारे में जानकारी दी गई है। मैं आपको पहले बता दूं कि ये जो भर्ती है पूरी तरीके से संविदा भर्ती है। लिखा है चार पदों के लिए मांगे गए हैं आवेदन। एडिशनल प्रोग्राम ऑफिसर के एक सौ इक्यानवे पद हैं, असिस्टेंट अकाउंटेंट के एक सौ संतानवे पद हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर के एक सौ सोलह पद हैं और टेक्निकल असिस्टेंट के सात सौ चौहत्तर पद हैं। इन पदों पर भर्तियां होनी है और एडिशनल प्रोग्राम ऑफिसर के लिए न्यूनतम योग्यता स्नातक, MBA, MCA, MSW, master of social work, BTech, BE उपाधि धारकों को सेवा प्राप्त करने पर विशेष अधिमान दिया जाएगा। मानदेय इसमें अट्ठाईस हजार रुपये प्रतिमाह रखा गया है। अकाउंट असिस्टेंट के लिए योग्यता बीकॉम अनिवार्य है और मानदेय ग्यारह हजार दो सौ रुपये महीना है। अलग अलग पदों के लिए अलग अलग योग्यता है, मैं बता दूं। और जो वेतनमान है, जो मानदेय है, वो भी इन विद्यार्थियों का अलग अलग है। लिखा कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए जो योग्यता रखी गई है वो ओ लेवल रखी गई है, अथवा इसके समकक्ष का जो विद्यार्थी वो भी इसके लिए आवेदन कर सकता है। इसमें ग्यारह हजार दो सौ रुपये मानदेय दिया जाएगा। तो पंचायत सहायक पंचायत सहायक की जो भर्ती निकली है उससे तो अच्छी है, इसमें वेतनमान भी उससे ज़्यादा अच्छा है और आपकी योग्यता का भी इसमें ध्यान रखा गया है। ये इसके विज्ञापन है। ये विज्ञापन अगर आपको चाहिए तो जल्दी से मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। उस टेलीग्राम चैनल में आपको इस तरीके के जो विज्ञापन इत्यादि हैं वो देखने को मिलते रहेंगे। इसमें इन चारों पदों के बारे में जानकारी दी गई है, जैसे एडिशनल प्रोग्राम ऑफिसर का जो मानदेय है वो अट्ठाईस हज़ार रुपये है और भी बहुत सारी जानकारियाँ यहाँ पर लिखी हैं योग्यता के बारे में और क्या कार्य है उसके बारे में भी यहाँ जानकारी दी गई है। इसी तरीके से अकाउंट असिस्टेंट के बारे में भी लिखा हुआ है कि ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये का मानदेय मिलेगा। उक्त पद हेतु शैक्षिक योग्यता बी कॉम मांगी गई है। मनरेगा यो, योजनांतर्गत विकास खंड स्तर पर लेखा संबंधी विविध कार्य किए जाएंगे। कंप्यूटर ऑपरेटर में ग्यारह हज़ार दो सौ मिलेगा और इस पद हेतु ओ लेवल की योग्यता इसमें मांगी गई है और ओ लेवल के साथ साथ में यहाँ पर समकक्ष भी लिखा हुआ है और इसमें भी लिखा हुआ कि क्या काम है, डाटा फीडिंग इत्यादि है, टंकण है। और इसी तरीके से टेक्निकल असिस्टेंट में भी ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये वेतन है और मानदेय है। उक्त पद हेतु न्यूनतम शैक्षिक योग्यता हाई स्कूल रखी गई है और civil mechanical electrical electrical trade में डिप्लोमा यानी पॉलिटेक्निक मांगा गया है और यहाँ पर भी इसके कार्य के बारे में जानकारी दी गई है। अभी भी बहुत सारे छात्रों ने वीडियो को लाइक नहीं किया होगा तो आप लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जो छात्र वीडियो को शेयर कर सकते हैं तो वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। अगली जो सूचना है, बहुत सारी सूचनाएं हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में और मैंने कल भी इसके बारे में वीडियो बनाया था कि UPPSC की जो है वो जांच चल रही है, सीबीआई इसकी जांच कर रही है और कल सीबीआई ने एफआईआर भी दर्ज किया था। ये घोटाला 2012 से लेकर के 17 तक की भर्तियों में हुआ था और एक भर्ती थी अपर निजी सचिव 2010 की, सबसे ज़्यादा गड़बड़ी इसी भर्ती में हुई थी और इसमें बहुत सारे जो नियमों में बदलाव किया गया था अपने लोगों को चयन करने के लिए, ऐसा विद्यार्थियों का आरोप है। कल उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पूर्व परीक्षा नियंत्रक हैं प्रभुनाथ और इस समय विशेष सचिव हैं पीडब्ल्यूडी विभाग में और उन पर सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की है। लिखा है कि अपर निजी सचिव भर्ती 2010 के मामले में सीबीआई ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पूर्व परीक्षा नियंत्रक प्रभुनाथ व आयोग के अज्ञात अफसरों, कर्मचारियों और बाहरी अज्ञात लोगों के खिलाफ फर्जीवाड़ा, कूट रचित दस्तावेजों के प्रयोग, धोखाधड़ी और आपराधिक अतिचार का मुकदमा दर्ज कर लिया है। प्रभुनाथ वर्तमान में पीडब्ल्यूडी विशेष सचिव के पद पर तैनात हैं। एपी एपीसी भर्ती 2010 में धांधली की सीबीआई जांच में यूपीपीएससी के तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक प्रभुनाथ प्रथम दृष्टया आपराधिक साजिश में शामिल पाए गए हैं। अब सीबीआई के एसआई रवीश कुमार झा की ओर से दिल्ली स्थित सीबीआई की एंटी करप्शन वन ब्रांच में दर्ज कराई गई एफआईआर में कहा गया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने निर्णय लिया था कि एपीएस 2010 के लिए आवेदन करेंगे, उन्हें सामान्य Hindi, Hindi short hand, Hindi type test में शामिल होना होगा। शॉर्ट हैंड टेस्ट में 135 अंकों का ये टेस्ट था और न्यूनतम कम से कम 125 अंक लाने थे और शॉर्ट हैंड टेस्ट में केवल 5% की गलती अनुमन्य थी। लेकिन 5 साल बाद 2015 में एक अचानक से मीटिंग ली गई और मीटिंग में ये कहा गया कि जिन विद्यार्थियों ने 8% तक की गलती की है, अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं है, तो उनको भी योग्य माना जाएगा। और इस विशेषाधिकार का उपयोग किया उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने। 5% की छूट थी, 8% की दे दी गई। बस सारा खेल यहीं पर हो गया, ऐसा बताया जा रहा है। लिखा है कि साथ ही जो अभ्यर्थी न्यूनतम 119 अंक पाते थे उनको भी 8% तक की गलती होने पर तीसरे चरण की परीक्षा यानी कंप्यूटर टेस्ट के लिए क्वालिफाई करा दिया गया और इसी विशेषाधिकार की आड़ में पूरी भर्ती में धांधली हो गई। और यहाँ पर फर्जी सर्टिफिकेट के बारे में भी जानकारी दी गई है और नंबरों से छेड़छाड़ के बारे में भी जानकारी दी गई है। बहुत सारी जो धांधलियाँ हुई थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में पिछले कुछ दिनों में, और फिलहाल सीबीआई ने शिकंजा करना कसना शुरू कर दिया है और देखना कि आखिरकार शिकंजा कितना कसता है। तिलियरगंज में सीबीआई का कैंप कार्यालय है, वहां पर कुछ छात्रों को जब जानकारी भी तो कैंप कार्यालय भी पहुंचे और लिखा कि जांच के लिए मिली थी विशेष अनुमति। सीबीआई आयोग की उन परीक्षाओं की जांच कर रही है और जिनके रिजल्ट अप्रैल 2012 से लेकर के 17 के बीच में जारी किए गए थे। एपीएस भर्ती बात केवल एपीएस की नहीं है, लोअर 2013-14 में जो आई थी उसमें धांधली, पीसीएस 2015 में धांधली, जो बहुत सारी ऐसी परीक्षाएं थीं जिन पर भ्रष्टाचार के बड़े आरोप लगे हैं, उन सभी भर्तियों की धांधली धांधली की जांच हो रही है। चूंकि जांच हो रही थी 12 से 17 के लिए, लेकिन एपीएस की भर्ती 2010 की थी, इसके लिए विशेष अनुमति सरकार की तरफ से मांगी गई थी और 12 से 17 के बीच में कुल पाँच सौ अंठानवे भर्तियां कर डाली थी अनिल यादव ने और ये जो जांच है वो उन्हीं भर्तियों की यहाँ पर हो रही है। और 2012 से लेकर के 17 तक अनिल यादव ने चालीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों का चयन किया था। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सीबीआई की ओर से जुलाई 2020 में आरओ एआरओ 2013, सम्मिलित राज्य अवर अधीनस्थ परीक्षा 2013, उत्तर प्रदेश प्रांतीय न्यायिक सेवा 2013, मेडिकल परीक्षा 2014 में भी के भी मामले में प्राथमिक प्राथमिकी दर्ज कराई है। इसके पहले एक और परीक्षा नियंत्रक अंजू कटियार पर भी एफआईआर दर्ज हो चुकी थी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के मामले में, और ये दूसरे परीक्षा नियंत्रक हैं। और आज के समाचार पत्रों में बीएड प्रवेश परीक्षा के बारे में भी जानकारी दी गई है कि दो गिरफ्तार और आरोपियों में सालवर युवती व सरकारी शिक्षक शामिल हैं। और ये आप युवती की फोटो देख रहे हैं, ये फतेहपुर निवासी चांदपुर सठिगवा सालेपुर की है। आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करती थी और उसके बाद में ये परीक्षा में बैठने लगी। लिखा, बीएड प्रवेश परीक्षा के दौरान शुक्रवार को शहर में सालवर गिरोह का भंडाफोड़ हुआ। एसटीएफ ने हंडिया पीजी कॉलेज में दूसरे की जगह परीक्षा देते हुए सालवर युवती दीक्षा उर्फ नेहा समेत गिरोह के दो सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़ा गया दूसरा आरोपी प्राइमरी शिक्षक बालेंद्र सिंह पटेल है। सालवर गिरोह का सक्रिय सदस्य यही है और जो जो प्रतियोगी परीक्षाओं में सालवर बैठाने का ठेका लेता है। मुकदमा दर्ज करा करके दोनों को हंडिया पुलिस के सुपुर्द कर दिया गया है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि कल जो है फर्जी पेपर आउट की भी चर्चाएं होती रही, लेकिन जो पेपर था वो फर्जी था। भ्रष्टाचार और जो गलत चीज़ होती है वो कभी ना कभी तो जरूर पकड़ी जाती है। इसी तरीके से पुलिस पीएससी भर्ती हुई थी 2018 में, उसमें किसी दूसरे अभ्यर्थी ने परीक्षा दी थी और बाद में ज्वाइनिंग हो गई, नियुक्ति हो गई, सब कुछ हो गया और, और उसके बहुत दिनों बाद जो है ये विद्यार्थी पकड़े गए। मालूम ये चला कि ये जो नौकरी कर रहे हैं, ये जो ये लोग हैं, इनकी जगह किसी दूसरे ने परीक्षा दिया था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में देरी हुई। इसीलिए मैं अपने वीडियो के माध्यम से हमेशा आप लोगों से कहता हूँ कि अगर आप लोग से कभी भी कोई कहे कि हम फर्जी बीएड की मार्कशीट हम या फर्जी ओ लेवल की सर्टिफिकेट बनवा देंगे या कोई संस्थान वाला कहता है, तो ऐसे रास्ते में आप लोग कतई न जाएं। कोरोना को लेकर के फिर से चिंता जताई गई है। लिखा, संक्रमण की बड़ी रफ्तार, एक दिन में मिले चवालीस हजार से अधिक नए मरीज। महाराष्ट्र और केरल में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मरीज, बाकी राज्यों में भी सतर्कता जरूरी है और अब तक तीन करोड़ से ज्यादा संक्रमित हो चुके हैं। आज के समाचार पत्रों में एक और अलग से जानकारी भी दी गई है कि बेजोस मस्क को पीछे छोड़कर के दुनिया के नंबर वन अमीर आदमी अर्नाल्ट हो गए। ये देखिए लिखा है Arnault, luxury fashion brand Louis Vuitton Moet Hennessy के चेयरमैन बर्नार्ड बर्नार्ड अर्नाल्ट दुनिया के सबसे अमीर शख्स बन गए हैं। उन, उन्होंने दिग्गज ई कॉमर्स कंपनी अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक कार कंपनी टेस्ला के मालिक एलन मस्क को पीछे छोड़ करके यह उपलब्धि हासिल की है। हालांकि इसके पहले भी ये 2019 जनवरी 2022, मई 2021 और जुलाई में ये उपलब्धि हासिल कर चुके हैं। आईडीबीआई से भी भर्ती निकली है। एग्जीक्यूटिव की 920 पदों पर भर्ती हो रही है। अधिकतम 25 वर्ष की आयु इसमें मांगी गई है। 1 जुलाई 2021 से गणना की जाएगी। एक हज़ार रुपये का फॉर्म है। वेबसाइट देख लीजिए I D B I dot com, इस वेबसाइट पर जाकर के आपको आवेदन करना है। लास्ट डेट याद रखिएगा 18 अगस्त के पहले पहले सभी विद्यार्थियों को आवेदन करना है। और जो योग्यता मांगी गई है वो B S C, B com, B B B A किसी भी विषय में आपको, आप स्नातक होना चाहिए। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय में दाखिले के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। 25 अगस्त तक जो है आवेदन मिल जाएंगे। विश्वविद्यालय परिसर में संचालित परास्नातक के 11 विषयों के अतिरिक्त पहली बार परिसर में 5 वर्षीय और 4 इंटीग्रेटेड कोर्स यानी एकीकृत पाठ्यक्रमों में भी प्रवेश दिया जाएगा। वहीं पर इविंग क्रिश्चियन कॉलेज इलाहाबाद की भी जानकारी है कि ईसीसी में आवेदन आज से इविंग क्रिश्चियन कॉलेज में नए सत्र में स्नातक व परास्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश की प्रक्रिया 7 अगस्त से शुरू होने जा रही है। प्रवेश समिति के अध्यक्ष डॉक्टर जस्टिन मसीह के अनुसार आवेदन फॉर्म महाविद्यालय के वेबसाइट पर उपलब्ध है। आवेदन की अंतिम तिथि 10 सितंबर निर्धारित की गई है। उसके बाद में कुछ जानकारियां एसएससी की भी दी हुई हैं। लिखा, बढ़ती रही बेरोजगारी, घटते गए सीजीएल भर्ती के पद। केंद्र सरकार की जो भी भर्तियां आती थीं उन सभी भर्तियों में पद कम कर दिए गए हैं और कम, बहुत कम पदों पर विज्ञापन आता है। चाहे वो बैंकों का हम लोग देख लें, बैंकों के बारे में मैंने एक डाटा एक बार आपको दिखाया था कि आईबीपीएस की जो भर्तियां होती थी, चाहे वो बैंक पीओ की हो, चाहे वो चाहे वो क्लर्क की भर्ती हो, लगातार पद कम कर दिए गए हैं। और इसी तरीके से एसएससी के बारे में भी यहाँ चौंकाने वाले आंकड़े दिए गए हैं। यहाँ पर लिखा है कि 2012 में 18,719 पदों पर भर्ती आई थी और 2013 में 16,114, 2014 में 15,000 और 2020 में केवल 7,000 पदों पर भर्ती आई है। तो यानी कि जहां लगभग दो गुना से भी कम पद अब आते हैं। और लगा सबसे बड़ी बात यह कि ऐसा एक बार नहीं है, लगातार पद कम होते ही गए हैं। 18, 16, 15, 8,000 इस तरीके से आप लोग देखेंगे तो लास्ट में आपको सीधे 7,000 दिखाई देगा 2020 में। तो उसी के बारे में काफ़ी एक लंबा लेख है ये पूरा। यहाँ पर लिखा है कि युवाओं का केंद्र सरकार के कार्यालयों में नौकरी का सपना साल दर साल टूटता चला जा रहा है। एक तरफ बेरोजगारी बढ़ रही है तो दूसरी तरफ पदों की संख्या घटती जा रही है। ऐसे में हर साल प्रतिस्पर्धा बढ़ने से चयन की संभावना भी कम हो रही है। हम बात कर रहे हैं कर्मचारी चयन आयोग की। एसएससी की सबसे बड़ी भर्तियों में से एक कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम की पिछली 9 भर्तियों में पदों की संख्या घट करके आधे से भी कम रह गई है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।